नमस्कार, मैं PRADYUMN TIWARI आप सभी के समक्ष उपस्थित हूँ। मित्रों, आज हम बात करेंगे कि कर्क लग्न के बारहों भाव में शुक्र का क्या फल होगा। मित्रों, यदि आपकी कुंडली के प्रथम भाव में यानी कि यहाँ पर यदि चार नंबर की गिनती लिखी हुई है तो आपकी कर्क लग्न है, और यदि आपकी कर्क लग्न है तो ये शुक्र का फल आपके लिए है। तो आइए जान लेते हैं कि आपकी कुंडली में शुक्र कहाँ पर बैठेंगे तो क्या फल देंगे। मित्रों, कर्क लग्न में शुक्र सुखेश और लाभेश हो जाते हैं, यानी कि शुक्र सुख भाव के और लाभ भाव के अधिपति हो जाते हैं। तो ऐसी स्थिति में शुक्र जहाँ भी बैठेंगे मिला जुला फल देंगे। तो आइए जान लेते हैं कि कर्क लग्न के बारहों भाव में शुक्र किस भाव में बैठेंगे तो क्या फल देंगे। मित्रों, यदि कर्क लग्न में शुक्र प्रथम भाव में ही बैठे हों तो जातक बहुत सुंदर आकर्षक व्यक्तित्व वाला होगा। जातक मनमौजी, शौकीन और कला प्रेमी होगा। जातक धनवान होगा। जातक समाज में सम्मानित होगा। जातक धन कमाने के लिए हमेशा प्रयत्नशील रहेगा और बड़ी मात्रा में धन कमाएगा भी। जातक को भूमि, भवन, वाहन, प्रॉपर्टी आदि का सुख मिलेगा। जातक अति सुख की चाह रखने वाला होगा। जातक भावुक, इमोशनल स्वभाव का होगा। जातक प्रभावशाली व्यक्तित्व वाला होगा। जातक का वैवाहिक जीवन भी सुखमय होगा। परंतु यदि शुक्र और चंद्रमा तात्कालिक शत्रु हों, यानी कि शुक्र यहाँ बैठे हों और चंद्रमा पीछे के तीन घर और आगे के तीन घरों को छोड़ करके अन्य घरों में बैठे हों, तो जातक के पास में संपत्ति होने के बाद भी जातक को अपनी संपत्ति का सुख नहीं मिलेगा। जातक का वैवाहिक जीवन नीरस होगा। जातक का जीवन साथी अपने आप में मस्त रहेगा और जातक अपने आप में मस्त रहेगा। जातक अशांत स्वभाव का होगा। जातक के घर में कलह की स्थिति बनेगी, परंतु जातक धनवान होगा। आइए दूसरे भाव में चलते हैं। मित्रों, यदि दूसरे भाव में शुक्र बैठे हों तो जातक को अपने परिवार का सुख सहयोग मिलेगा, परंतु अपने परिवार से मतभेद भी होंगे। जातक बोलने में निपुण होगा। जातक बड़ा धनवान होगा। जातक को अपनी माता से भी धन लाभ होगा। जातक को पैतृक संपत्ति का लाभ होगा। जातक अच्छा कलाकार बन सकता है। जातक अपनी मेहनत से बड़ी प्रॉपर्टी बनाएगा। परंतु यदि शुक्र यहाँ पर मृतावस्था में हो, यानी कि 24 से 30 अंश के बीच में हो, अथवा शुक्र किसी पापग्रह से दृष्ट हो, अथवा शुक्र यहाँ पर अस्त हो जाएं, तो जातक अपने गलत निर्णयों से अपनी संपत्ति का नुकसान कर लेगा। जातक को स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं होंगी। जातक के अंदर चारित्रिक दोष भी आ सकते हैं और जातक कोई शौकीन मिजाज का नशा भी कर सकता है। आइए तीसरे भाव में चलते हैं। मित्रों, यदि तीसरे भाव में शुक्र बैठे हों तो जातक बहुत मेहनती साहसी होगा, जातक धार्मिक होगा, जातक यात्राएं करने वाला होगा, परंतु जातक को अपनी मेहनत का पूरा फल नहीं मिलेगा। जातक के अपने भाई बहनों से मतभेद होंगे। जातक को अपनी माता का सुख भी कम मिलेगा। जातक अति कामुक प्रवृत्ति का होगा। जातक के घर में कलह की स्थिति बनेगी। जातक जल्दी से किसी पर भी विश्वास कर लेगा और फिर बाद में धोखा खाएगा। जातक की मानहानि भी हो सकती है। जातक को अपना चरित्र बचा करके रखना चाहिए। जातक के अंदर चारित्रिक दोष आ सकते हैं। जातक को स्त्री जाति से धोखा मिल सकता है और जातक अपने आप से ही अपना नुकसान कर सकता है, अपनी गलत आदतों से अपना नुकसान कर सकता है। आइए चौथे भाव में चलते हैं। मित्रों, यदि चौथे भाव में शुक्र बैठे हों तो यहाँ पर शुक्र मालव्य योग नाम का जबरदस्त राजयोग बनाएंगे, अतः जातक बड़ा धनवान होगा। जातक को भूमि, भवन, वाहन, प्रॉपर्टी आदि का खूब सुख मिलेगा। जातक शौकीन मिजाज का होगा। जातक को फैशन से संबंधित व्यापार में खूब लाभ होगा। जातक समाज में सम्मानित होगा। जातक को कई क्षेत्रों से धन लाभ होगा। जातक अच्छा धनवान बनेगा। जातक को अपने कार्य में अच्छा लाभ होगा। जातक अच्छी से अच्छी चीज़ों को पसंद करेगा। जातक शौकीन मिजाज का होगा। जातक सुखी रहेगा। जातक अपनी मेहनत से प्रॉपर्टी भी बनाएगा। जातक के पास अचल संपत्ति भी बड़ी मात्रा में होगी। आइए पांचवें भाव में चलते हैं। मित्रों, यदि पंचम भाव में शुक्र बैठे हों तो जातक बुद्धिमान विद्वान होगा। जातक तंत्र मंत्र ज्योतिष आदि में रुचि रखने वाला होगा। जातक प्रेमी स्वभाव का होगा। जातक के प्रेम संबंध भी बनेंगे। जातक शेयर मार्केट आदि से लाभ कमा सकता है। जातक धनवान होगा। जातक को भूमि, भवन, वाहन आदि का सुख मिलेगा। जातक के आय के स्रोत अच्छे बनेंगे। जातक को धन लाभ होता रहेगा। जातक अपनी बुद्धि से, अपनी विद्या से अच्छा लाभ कमाएगा। जातक समाज में सम्मानित होगा, परंतु जातक निर्णय नहीं ले पाएगा। और यदि यहाँ पर शुक्र अस्त हों अथवा 24 से 30 अंश के बीच में हो, यानी कि मृतावस्था के हों, तो जातक को अपने ज्ञान से उतना लाभ नहीं मिलेगा जितना उसे मिलना चाहिए। जातक को संतान से संबंधित भी समस्या होगी। आइए छठे भाव में चलते हैं। मित्र, यदि छठे भाव में शुक्र बैठे हों तो जातक को नौकरी आदि में अच्छा पद प्राप्त होगा। जातक अपने शत्रुओं से परेशान रहेगा, परंतु अपने शत्रुओं को हराएगा। जातक को प्रॉपर्टी, वाहन आदि से संबंधित कोई लीगल प्रॉब्लम हो सकती है। जातक को वाहन चलाने में सावधानी रखनी चाहिए। जातक को स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं हो सकती हैं। जातक की माता का स्वास्थ्य कमजोर रहेगा अथवा जातक के अपनी माता से मतभेद होंगे। जातक लोन, कर्ज आदि लेकर के प्रगति कर सकता है।
जातक विदेश भी जा सकता है, परंतु जातक अति कामुक प्रवृत्ति का होगा। जातक अपने सुखों पर खूब खर्च करेगा। जातक के वैवाहिक जीवन में मतभेद होंगे। आइए सातवें भाव में चलते हैं। मित्रों, यदि सातवें भाव में शुक्र बैठे हों तो जातक का जीवन साथी बहुत सुंदर, सुशील, आकर्षक होगा। जातक का जीवन साथी शौकीन और मनमौजी स्वभाव का होगा। जातक स्वयं भी सुंदर, आकर्षक और शौकीन मनमौजी स्वभाव का होगा। जातक के विवाह के बाद जातक की व्यापारिक और आर्थिक स्थिति अच्छी होगी। जातक को व्यापार आदि में अच्छा लाभ होगा। जातक प्रभावशाली व्यक्तित्व वाला होगा। परंतु यदि यहाँ पर शुक्र अकेले बैठे हों तो जातक के वैवाहिक जीवन में मतभेद होंगे। जातक का जीवन साथी जातक पर शक करने वाला होगा। पति पत्नी दोनों एक दूसरे पर शक करेंगे। आइए आठवें भाव में चलते हैं। मित्रों, यदि आठवें भाव में शुक्र बैठे हों तो जातक तंत्र मंत्र ज्योतिष आदि में रुचि रखने वाला होगा। जातक की माता का स्वास्थ्य कमजोर रहेगा अथवा जातक की अपनी माता से मतभेद होंगे। जातक को प्रॉपर्टी आदि से संबंधित कोई लीगल प्रॉब्लम हो सकती है। जातक को प्रॉपर्टी आदि खरीदने में सतर्क रहना चाहिए। जातक को पढ़ाई में डिग्री प्राप्त करने में परेशानी होगी। जातक को कला के क्षेत्र में लाभ हो सकता है। जातक धनवान होगा। जातक को धन लाभ हमेशा होता रहेगा, परंतु जातक को स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं होंगी और जातक के पास में संपत्ति होने के बाद भी जातक को संपत्ति का सुख नहीं मिलेगा। आइए नवम भाव में चलते हैं। मित्रों, यदि नवम भाव में शुक्र बैठे हों तो जातक प्रबल भाग्यवान होगा। जातक बड़ा धनवान होगा। जातक को अपनी पैतृक संपत्ति का लाभ होगा। जातक के पिता समाज में बहुत सम्मानित होंगे और जातक स्वयं भी सम्मानित होगा। जातक धार्मिक होगा। जातक परोपकारी होगा। जातक के भाई बहनों को जातक से लाभ होगा। जातक यात्राएं करने वाला होगा। जातक विदेश यात्रा करने वाला होगा। जातक बड़ा ज्योतिषी, तंत्र मंत्र आदि का जानकार हो सकता है। जातक विदेश से संबंधित व्यापार करके भी अच्छा लाभ कमा सकता है। जातक सुखी रहेगा, परंतु जातक के अपने भाई बहनों से संबंध ठीक नहीं रहेंगे। आइए दशम भाव में चलते हैं। मित्रों, यदि दशम भाव में शुक्र बैठे हों तो जातक मेहनती होगा और अपनी मेहनत से अच्छा लाभ कमाएगा। जातक अच्छा व्यापारी बन सकता है। जातक सीए, डॉक्टर, ज्योतिषी अथवा सलाहकार बन सकता है। जातक को भूमि, भवन, वाहन आदि का सुख मिलेगा। जातक को फैशन से संबंधित, इलेक्ट्रॉनिक संबंधी चीज़ों से बहुत लाभ होगा। जातक को अपने कार्य क्षेत्र में अच्छा लाभ होगा। जातक को अपने पिता से लाभ होगा। जातक अपनी मेहनत से प्रॉपर्टी बनाएगा, परंतु यदि शुक्र और मंगल आपस में तात्कालिक शत्रु हों, यानी कि शुक्र यहाँ बैठे हों और मंगल पीछे के तीन घर और आगे के तीन घरों को छोड़ करके अन्य घरों में बैठे हों, तो जातक के अपने पिता से मतभेद होंगे। जातक के घर में कलह की स्थिति बनेगी और जातक के सुखों में भी कमी होगी। आइए एकादश भाव में चलते हैं। मित्रों, यदि एकादश भाव में शुक्र बैठे हों तो जातक को भूमि, भवन, वाहन आदि का अच्छा सुख मिलेगा। जातक धनवान होगा, जातक बुद्धिमान होगा, विद्वान होगा। जातक को अपनी बुद्धि से, अपनी विद्या से हमेशा लाभ होता रहेगा। जातक को अपने भाई बहनों से सहयोग मिलेगा। जातक की संतान भी गुणवान, भाग्यवान होगी। जातक बड़ी प्रॉपर्टी बनाएगा। जातक के पास अचल संपत्ति बड़ी मात्रा में होगी। जातक विदेश से भी लाभ कमा सकता है। जातक के जीवन में स्त्रियों से विशेष लाभ होगा। जातक के प्रेम संबंध भी अच्छे बनेंगे। जातक ज्योतिष, तंत्र मंत्र आदि में रुचि रखने वाला होगा, परंतु जातक को सही रास्ते से ही धन कमाना चाहिए। आइए द्वादश भाव में चलते हैं। मित्र, यदि द्वादश भाव में शुक्र बैठे हों तो जातक मनमौजी, शौकीन मिजाज का होगा। जातक अपने जन्म स्थान से दूर जाकर के रहेगा अथवा नौकरी आदि के लिए विदेश जा सकता है। जातक अच्छी से अच्छी चीज़ों को पसंद करेगा। जातक ब्रांडेड चीज़ों को पसंद करेगा। जातक अपने सुखों पर खूब खर्च करेगा। जातक के पास में धन बचेगा नहीं, पैसा आएगा और जाएगा। जातक को कर्ज लेने और देने दोनों से बचना चाहिए, क्योंकि यदि जातक कर्ज लेगा तो उसे अपनों सुखों पर खर्च करेगा और यदि कर्ज देगा तो जातक का पैसा लौटेगा नहीं। जातक शौकीन मिजाज का नशा भी कर सकता है। जातक को चरित्रवान बने रहना चाहिए। जातक अति कामुक प्रवृत्ति का होगा। जातक को शराब, मांसाहार आदि से भी दूर रहना चाहिए। जातक सावधान रहेगा तो धनवान बना रहेगा, सुखी रहेगा।
मित्रों, आज हमने जाना कि कर्क लग्न के बारहों भाव में शुक्र किस भाव में बैठेंगे तो क्या फल देंगे। मित्रों, यहाँ से जो शुक्र का फल बताया गया है, ये शुक्र का फल शुक्र की दशा, अंतर्दशा, प्रत्यंतर दशा में घटेगा। आज के लिए बस इतना ही। आशा करता हूँ कि ये जानकारी आपके लिए सहायक होगी। नमस्कार।